दोस्तों welcome and welcome back to my channel. I hope you are doing good and very positive. दोस्तों, आज जो मैं आपके साथ रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ, इसमें आपको इस्तेमाल में लाना है कपूर, यानी कि कैम्फर, और पूजा घर में जो कपूर इस्तेमाल होता है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कि कपूर की हेयर डाई घर पे कैसे बना के तैयार करें। कपूर एक एंटीसेप्टिक हीलर है दोस्तों। ये बालों में, स्कैल्प में फंगल इन्फेक्शन को दूर करने के लिए, बालों से डैंड्रफ को दूर करने के लिए और किसी भी तरीके की अगर आपके बालों में ईचिंग की समस्या है या फिर आपके बालों में बहुत ज़्यादा पसीना होता है, उसको ये दूर करती है और साथ ही आपके बालों को बहुत ज़्यादा हेल्दी और स्ट्रॉन्ग बनाती है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, इस कपूर की डाई को हमें कैसे प्रिपेयर करना है। आप यहाँ पे दो तरह का कपूर इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहला जो है ये भीमसेनी कपूर है, जो कि ट्रांसपेरेंट क्रिस्टल होता है, और दूसरा है जो कि नॉर्मल हम पूजा घर में इस्तेमाल करते हैं। अगर आपके पास भीमसेनी कपूर नहीं है तो आप नॉर्मल पूजा घर में इस्तेमाल होने वाला कपूर इस्तेमाल करें।
आपको यहाँ पे एक लोहे की कढ़ाई लेनी है। अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई नहीं है इन केस, तो आप यहाँ पे लोहे का तवा ले लीजिए, क्योंकि आपको इसे रोस्ट करना है। लेकिन ध्यान रहे कि तवा जो है वो बहुत जल्दी हीट हो जाता है, गर्म हो जाता है। तो इसके लिए इसको जब आप रोस्ट करें तो बिल्कुल धीमी आंच पे करें और बीच-बीच में चलाते रहें। सबसे पहले आपको यहाँ पे लेना है आंवला पाउडर, जो कि विटामिन सी से भरपूर है। आयरन भी होता है इसमें, प्रोटीन, विटामिन सब कुछ पाए जाते हैं। बालों के लिए खासकर बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। सफ़ेद बाल की समस्या है, प्रीमेच्योर ग्रे हेयर की समस्या है, हेयर ग्रोथ की समस्या है, तो आप आंवला का इस्तेमाल ज़रूर करें। इसके साथ आपको यहाँ पे लेना है एक मुट्ठी, यानी एक बंच आपको यहाँ पे गुड़हल के फूल का इस्तेमाल करना है ड्राई फॉर्म में। फ्रेश भी ले सकते हैं, लेकिन ड्राई फॉर्म में लेंगे तो ज़्यादा बेटर है। आप चाहें तो इसका पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे मेन चीज़ बता दूं कि गुड़हल के फूलों का रंग मत देखिए, इसकी क्वालिटी को देखिए। बहुत सारे लोग इसका रंग देख करके इसे इस्तेमाल ही नहीं करते कि ये क्या ही हमारे बालों को काला करेगा। लेकिन दोस्तों, गुड़हल का फूल और इसकी पत्तियां हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होती हैं। आप गूगल पे सर्च कर लीजिएगा कि गुड़हल का फूल और इसकी पत्ती हमारे बालों के लिए क्या फ़ायदे पहुंचाती हैं। एक बार अगर आप इनके फ़ायदों के बारे में जान जाएंगे तो इन्हें हर एक पैक में ज़रूर इस्तेमाल करेंगे। आपको क्या करना है, इन्हें अच्छे से चलाना है, थोड़ा सा, थोड़ी देर दो से तीन मिनट तक इसे थोड़ा रोस्ट करना है, ताकि इसका कलर जो है वो थोड़ा चेंज हो जाए और पत्तियां जो है यहाँ पे और थोड़ा ये सॉफ्ट से क्रंची हो जाए। इनकी जो नमी है, मॉइस्चर है, ये थोड़ा सा यहाँ पे ख़त्म हो जाए, तब आपको इसे, तब तक इसे इस तरीके से रोस्ट करते रहना है। अभी आपको कपूर का इस्तेमाल नहीं करना है। कपूर का इस्तेमाल आपको थोड़ा और आगे, यानी कि जब ये पत्तियाँ और आंवला पाउडर अच्छे से रोस्ट हो जाए, कलर को चेंज कर दें, तब आपको यहाँ पे कपूर का इस्तेमाल करना है। कपूर को ज़्यादा देर तक आपको आग के संपर्क में नहीं रखना, यानी कि बहुत ज़्यादा इसे आपको चलाना नहीं है, रोस्ट नहीं करना है, ठीक है। कम ही टाइम के लिए, सिर्फ एक मिनट आपको इसे रोस्ट करना है। आपको कपूर यहाँ पे कम से कम दो चम्मच लेना है, लेकिन आपको एक साथ कपूर नहीं डालना है, ऐड नहीं करना है। एक चम्मच अभी डालिए, इसे चलाइए, थोड़ा सा मिक्स कीजिए और उसके बाद फिर से एक चम्मच इसमें डाल करके इसे चलाइए। यानी कि पूरा जो टोटल है कपूर को रोस्ट करने का टाइम वो है सिर्फ एक मिनट का, और आधे आधे आपको करना है। एक चम्मच पहले आपको डालना है, थोड़ा सा चलाना है एंड एक चम्मच उसके बाद डाल देना है, फिर अगेन से चलाना है। और इसे जब अच्छे से मिक्स कर लें तो आप देख सकते हैं नीचे जो पाउडर्स हैं वो पूरा ब्लैक हो चुका है, यानी कि अच्छे से रोस्ट हो गया है। और जो पत्तियां हैं ये भी सॉफ्ट से एकदम क्रंची हो चुकी है, यानी अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। तब आपको गैस के फ्लेम को ऑफ कर देना है। अभी यहाँ पे मैंने गैस के फ्लेम को ऑफ कर दिया है और आप देख सकते हैं पाउडर जो है वो अच्छे से रोस्ट हो चुका है और पत्तियां भी देखिए हाथों से ही इस तरीके से क्रश हो जा रही हैं, पाउडर बन जा रही हैं। तो बिल्कुल आपको इसी तरीके से करना है कि जो पत्तियों की जो नमी होती है ना वो बिल्कुल मॉइस्चर चला जाए और पत्तियां इस तरीके से क्रंची हो जाएं। अब आपको इसे मिक्सी में पीस करके स्ट्रेन करके अलग निकाल लेना है।
सारी चीज़ों को मिक्सी में अच्छे से पीस लिया है और पीसने के बाद आपको छन्नी से छानना ज़रूर है ताकि हमें बिल्कुल यहाँ पे महीन पाउडर मिले और इसका दरदरापन बिल्कुल भी ना हो। अब आपको इसमें ऐड करना है ऑयल। तो देखिए पाउडर की मात्रा ज़्यादा है तो आप इसे सेव कर सकते हैं, यानी कि इसमें से आधा जो पाउडर है वो आपको इस्तेमाल में लाना है और आधा पाउडर आप नेक्स्ट बार के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक अनदर बोल ले लेंगे और एक चम्मच आपको ये पाउडर इस बोल में ऐड कर देना है। चूँकि मैं इसे एक बार का बना रही हूँ इसलिए मैंने यहाँ पे सिर्फ एक चम्मच लिया है। अगर आपके बालों की लंबाई ज़्यादा है तो आप इसे दो चम्मच भी ले सकते हैं। अब आपको इसमें ऐड करना है ऑयल। मैं यहाँ पे आपको कुछ तेल के बारे में बता रही हूँ, यानी कुछ ऑयल्स के बारे में बता रही हूँ जिनको इस्तेमाल अगर आप करते हैं तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आप इन अलग-अलग ऑयल का इस्तेमाल इस पाउडर के साथ कर सकते हैं। सबसे पहले है नारियल का तेल, सेकंड नंबर पे सरसों का तेल, थर्ड नंबर पे ऑलिव ऑयल यानी जैतून का तेल, फोर्थ नंबर पे बादाम का तेल, फिफ्थ नंबर में तिल का तेल और सिक्स नंबर पे सनफ्लावर ऑयल यानी कि सूरजमुखी का तेल। ये जितने ऑयल हैं ये छः के छः ऑयल हमारे बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इनका नियमित इस्तेमाल करने पे आपके बालों में कभी कोई समस्याएँ नहीं होंगी।
तो इनमें से जो भी ऑयल आपको सूट करता हो वो आप लगाइए। मैं यहाँ पे नारियल का तेल लूँगी, चूँकि गर्मी का टाइम है। नारियल का तेल विटामिन से भरपूर होता है, साथ ही ये लाइट वेटेड होता है, नॉन ग्रीसी होता है, यानी कि इसमें चिपचिपाहट नहीं होती। तो नारियल का तेल मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ। आपको नारियल के तेल की क्वांटिटी या कोई भी जो भी आप ऑयल इसमें ऐड कर रहे हैं उसकी क्वांटिटी इतनी लेनी है कि अच्छे से ये पाउडर इसमें मिक्स हो जाए। तो पाँच चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे नारियल का तेल, कोकोनट ऑयल को लिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। सो, अच्छे से मिक्स करने के बाद आपको इसे अप्लाई करना है। तो इसे अप्लाई कैसे करना है, मोस्ट ऑफ क्वेश्चन यही आते हैं कि हम इसे दिन में लगाएँ कि रात में लगाएँ। तो देखिए, जब भी आपके पास टाइम हो, जब भी आप इसे लगाना चाहें तब लगाएँ, लेकिन सबसे जो अच्छा तरीका जो होता है ऑयल को लगाने का, वो मैं हमेशा यही कहूँगी कि आप इसे रात में लगाएँ। जितनी ज़्यादा देर तक ये आपके बालों में स्टे करेगी, उतने ही ज़्यादा अच्छे तरीके से ये आपके बालों में वर्क भी करेगी। इसे लगाने का तरीका बिल्कुल सिंपल है, बस इसे इस तरीके से पहले थोड़ा सा मिक्स कर लीजिए, क्योंकि पाउडर है और ऑयल में बैठ जाते हैं। तो इसे मिक्स करके इसके बाद आपको इसे अपने बालों में, स्कैल्प में लगाना है, मसाज करनी है और ओवरनाइट के लिए छोड़ देना है। इसके बाद नेक्स्ट मॉर्निंग उठिए, किसी भी माइल्ड या हर्बल शैम्पू से अपने हेयर को वॉश कर लीजिए। अगर आप इसे दिन में लगा रहे हैं तो कम से कम दो घंटे के लिए तो अपने बालों में लगा के छोड़ें, देन नॉर्मल पानी से वॉश करें। इवनिंग में ऑयलिंग आपको नहीं करनी है क्योंकि आपने ऑलरेडी ऑयल ही लगाया है। नेक्स्ट मॉर्निंग किसी भी माइल्ड या हर्बल शैम्पू से अपने हेयर को वॉश कर लें। मेल फीमेल कोई भी लगा सकता है, बच्चे भी लगा सकते हैं, ये बिल्कुल नेचुरल है। बहुत ही सिंपल लेकिन बहुत ज़्यादा इफेक्टिव ये रेमेडी आपके साथ मैं शेयर कर रही हूँ, इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा। सो आई होप गाइस आज की छोटी सी रेमेडी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, रेमेडी को शेयर कीजिएगा। चलिए दोस्तों, फिर से मिलते हैं अनदर न्यू रेमेडी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिए।